नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो हम लोग पढ़ रहे थे ब्रिटिश भारत में धार्मिक और सामाजिक सुधार आंदोलन के बारे में। तो उसमें मैंने आपको ब्रह्म समाज, आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन, इनके बारे में मैंने आपको बता दिया था। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे theosophical society. ये संस्था क्या थी, इसका क्या उद्देश्य था, इसकी स्थापना किसने की, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। थियोसोफिकल सोसाइटी, तो थियोसोफिकल सोसाइटी एक अंतर्राष्ट्रीय आध्यात्मिक संस्था है। और अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो यहाँ पर जो स्थापना इसकी हुई थी 17 नवंबर 1875 ईस्वी में हुई थी न्यूयॉर्क में। कब? 17 नवंबर 1875 ईस्वी में न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क कहाँ है? अमेरिका में। संयुक्त राज्य अमेरिका का एक शहर है न्यूयॉर्क, वहाँ पर 17 नवंबर 1875 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई। यहाँ पर दो नाम आता है, थोड़ा सा नाम यहाँ पर याद करना कठिन है तो इसको बार-बार पढ़ना पड़ेगा। मैडम हेलेना पेट्रोविना ब्लाउटस्की, ये एक नाम है, मैडम हेलेना पेट्रोविना ब्लाउटस्की और कर्नल, कर्नल हेनरी स्टली अल्कॉट। थोड़ा सा ये नाम कठिन है याद रखना, लेकिन इतना आप याद रखिए कि मैडम पेट्रोविना, या फिर आप ये याद रखिए मैडम ब्लाउटस्की और हेनरी अल्कॉट ने, इतना आप याद रखिए, ब्लाउटस्की और अल्कॉट ने इसकी स्थापना की थी। अगर आपको पूरा नाम याद हो जाता है तो और अच्छी बात है। 1882 ईस्वी में इस सोसाइटी का मुख्यालय भारत में खोला गया और भारत में किस शहर में, किस नगर में? तो मद्रास में, जिसको अब, अब हम चेन्नई कहते हैं। पहले चेन्नई को मद्रास कहते थे, लेकिन अब हम लोग चेन्नई कहते हैं। तो वहाँ पर इसका मुख्यालय खोला गया 1882 ईस्वी में। और कौन सा स्थान था? अडियार। मतलब मद्रास जो शहर था वहाँ पर एक छोटा सा स्थान था अडियार, वहाँ पर ये मुख्यालय स्थापित किया गया 1882 ईस्वी में। 1889 ईस्वी में annie besant इस सोसाइटी की इंग्लैंड में सदस्य बनी। देखिए ये सदस्य वहीं पर बन गई थी, इंग्लैंड में ही, 1889 ईस्वी में annie besant. और 1893 में ये भारत आती हैं और यहाँ पर थियोसोफिकल सोसाइटी का कार्यभार संभाल लेती हैं। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना कि थियोसोफिकल सोसाइटी का जब बात करते हैं तो अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें तो annie besant का नाम आता है कि भाई भारत में इन्होंने ही इसका जोरदार समर्थन किया। एक प्रकार से इन्हीं को भारत में इसकी स्थापना का श्रेय हम भी देते हैं। लेकिन अगर हम विश्व में बात करें तो यहाँ पर नाम आता है ब्लावटस्की और अल्काट का, ये याद रखना, ध्यान में रखना। तो भारत में अठारह सौ तिरानवे में annie besant आती हैं ब्रिटेन से और यहाँ पर theosophical society का कार्यभार संभालती, मतलब इसका अध्यक्ष बन जाती हैं। अब इसके कुछ सिद्धांत हैं, उसको देख लेते हैं। थियोसोफिकल सोसाइटी पुनर्जन्म और कर्म के सिद्धांत में विश्वास रखता है, आत्मा के पुनर्जन्म में विश्वास, वही चीज़ है, दोनों एक ही चीज़ है। यहाँ पर मैंने दो बार लिख दिया। देखिए, आत्मा के पुनर्जन्म में विश्वास और यहाँ पुनर्जन्म, तो दोनों एक ही बात है, चाहे आप इसको मानिए चाहे उसको। तो दो चीज़ें हैं बेसिकली यहाँ पर। एक तो पुनर्जन्म में विश्वास रखता है, कर्म के सिद्धांत में विश्वास, मतलब जैसा आप कर्म करेंगे वैसा ही आपको फल मिलेगा, इस बात पर विश्वास रखता है। फिर यहाँ उद्देश्य क्या थे भाई, कोई संस्था कोई संगठन होता है तो उसका एक निश्चित उद्देश्य होता है कि ये संगठन क्यों बनाया गया है। तो ये जो थियोसोफिकल सोसाइटी संगठन बनाया गया था, इसका उद्देश्य क्या था? जाति, धर्म, नर और नारी, वर्ण तथा रंग भेद से रहित मानवता के विश्व बंधुत्व का सजीव केंद्र स्थापित करना। मतलब कुल मिलाकर आप सरल शब्दों में समझ लीजिए कि जाति, धर्म, जाति पाति ये जो है इसको समाप्त करना, नर नारी में जो असमानता है, वर्ण और रंग भेद से जो इनमें जो असमानता है उसको दूर करना, यही इसका लक्ष्य था। फिर उसके बाद दूसरा यहाँ पर है तुलनात्मक धर्म, दर्शन और विज्ञान के अध्ययन को प्रोत्साहन देना। फिर यहाँ प्रकृति के अज्ञात नियमों तथा मानव में अंतर्निहित शक्तियों का अनुसंधान करना, बाल विवाह का विरोध करना तथा विधवा पुनर्विवाह का समर्थन करना, शिक्षा को प्रोत्साहन देना। तो ये सारे इसके उद्देश्य हैं जो लगभग सभी संगठनों के उद्देश्य रहते हैं। चाहे मैंने आपको आर्य समाज पढ़ाया, ब्रह्म समाज पढ़ाया, तो जो उद्देश्य उनके थे लगभग लगभग वही उद्देश्य इन संगठनों के भी हैं। फिर यहाँ पर है annie besant ने अट्ठारह सॉरी हाँ अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की। ध्यान में रखना, सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की, जो 1916 ईस्वी में मदन मोहन मालवीय जी के प्रयासों से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बन गया। तो ये बात याद रखना है यहाँ पर कि जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय इस समय, जिसको हम काशी विश्व काशी विश्वविद्यालय भी कहते हैं इस समय, बी एच यू, तो इसकी स्थापना जो कहीं ना कहीं जो रखने का श्रेय जाता है वो annie besant को ही जाता है। लेकिन उस समय विश्वविद्यालय नहीं था, उस समय छोटा सा एक कॉलेज था, सेंट्रल हिंदू कॉलेज, अट्ठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। लेकिन बाद में 1916 ईस्वी में मदन मोहन मालवीय जी के प्रयासों से इसको विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त हो गया। तो इतना जो था आपको थियोसोफिकल सोसाइटी में लिख देना है, अगर आपसे पूछता है। आप इसको चाहें तो डिटेल में भी कर सकते हैं थोड़ा बहुत। मैंने आपको मेन फैक्ट बता दिया है और कॉन्सेप्ट बता दिया है, एक प्रकार से समरी मैंने आपको बता दी इतने में।
तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और modern history के किस टॉपिक्स को या किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें उसको।